नाभी शरीर का केंद्र बिंदू होता है। आयुर्वेद के अनुसार नाभी वो स्थान है जहां से जीवन की शुरुवात होती है। यह एक सेतु का कारे करता है जो मा को गर्भ में पल रहे बच्चे से जोड़ता है। योग शास्त्र के अनुसार शरीर के साथ चक्रों में से मनी पुर्चक्र का स्थान भी नाभी क्षेत रही है। भारत में नाभी में तैल लगाने का प्रचलन अत्यंत प्राचीन समय से चलता आ रहा है। ये आपकी त्वचा से लेकर मस्तिष्क, फ्रिदय, आखों वो प्रजनन संबंधित सभी विकारों में अत्यधिक लाभकारी होता है। जिस प्रकार किसी पौधे को पोशन देने के लिए उसकी जणों को पोशन दिया जाता है। उसी प्रकार हमारे शरीर के सभी अंगों तक पोशन पहुचाने का माध्यम ना भी हो सकता है। आयूरवेद की इसी परंपरा को आगे बढ़ाने एवं आपको स्वस्त बनाए रखने के लिए वेदालेक्स आपके लिए लाए हैं ना भी अम्रितम तैल जो बना है अनेकों प्रकार की जड़ी बूटियों एवं तैलों के मिश्रण से। अरंड तैल लगाने से पाचन तंत्र दुरुस्त होकर कब्ज की शिकायत दूर होती है। बादाम का तैल नाभी में लगाने से तवचा चमकदार एवं होट स्वस्त रहते हैं। कलाउंजी तैल आपके बालों के स्वास्थे का ध्यान रखता है। वही नारियल का तैल आपके छेहरे पर चमक बर खरा रखते हुए वचा को निरोगी बनाता है। त्रिफला के इस्तिमाल से पाचन तंत्र एवं आखों को लाभ मिलता है। नीम का तैल आपकी तवचा से क जदै स्वास्थे के लिए लाबकारी है। इसमें मौजूद गउधृत, घुटनों तथा जोडों के दर्द में लाबकारी है। तिल के तैल में सूजन रोधी गुन पाई जाते हैं। ये शरीर में दर्द वसूजन को कम करने में सहायता करता है। अगर आप भी शारीरिक वमान सिक रूप से पून तया स्वस्थ रहना चाहते हैं। तो रात को सोते समय अपनी नाभी में चार से पांच बूंदे नाभी अम्रितम की डालें और कुछ समय पस्चाद नाभी क्षेत्र में हलके हाथों से मालिश करें।